हेलो दोस्तों, vivechana में आपका स्वागत है। Rohit Shetty के फेमस रियलिटी शो Khatron Ke Khiladi के नए सीजन के बारे में एक बार फिर से चर्चा शुरू हो गई है और खबरें हैं कि इस बार फिर से बिग बॉस के कई सारे कंटेस्टेंट इस शो का हिस्सा बनेंगे। इस बार इस शो का बारहवां सीजन आएगा और इसके साथ ही Khatron Ke Khiladi Season 12 के कंटेस्टेंट्स की लिस्ट को लेकर अटकलें लगनी शुरू हो गई हैं। इसी बीच खबर आ रही है कि khatronkekhiladi12 में बिग बॉस के पांच कंटेस्टेंट भी हिस्सा बनने जा रहे हैं। ऐसे में आइए जानते हैं आखिर कौन-कौन जुड़ सकता है इस बार खतरों के खिलाड़ी से। तो सबसे पहले हम बात करेंगे Pratik sehajpal की। बिग बॉस 15 के first runner up Pratik sehajpal इस बार इस शो का हिस्सा बन सकते हैं। आपको बता दें कि प्रतीक बिग बॉस ओटीटी का भी हिस्सा रहे थे और उन्हें फैंस ने जमकर प्यार दिया था। वहीं अगर अगले कंटेस्टेंट की बात करें तो वो होंगे Umar Riaz. Khatron Ke Khiladi Season 12 के लिए बिग बॉस के कंटेस्टेंट रह चुके Umar Riaz का नाम भी सामने आ रहा है। आपको बता दें कि Umar Riaz ने बिग बॉस में अच्छा खेल दिखाया था, हालांकि उनका सफर बेहद अलग तरीके से अंत हुआ था और हिंसा की वजह से उन्हें घर से बाहर कर दिया था। ऐसे में उनके पास खुद को साबित करने का एक और मौका है। अब बात करते हैं हम depika kakar की। ऐसी खबरें हैं कि बिग बॉस 12 की विनर और ससुराल सिमर का फेम depika kakar इस बार खतरों के खिलाड़ी का हिस्सा बन सकती हैं। आपको बता दें कि दीपिका ने कोरोना के दौरान टीवी पर वापसी की थी, लेकिन बाद में वो टीवी से दूर हो गई थी। अब हम बात करते हैं Simba nagpal की। जी हाँ, रिपोर्ट्स के अनुसार बिग बॉस 15 के कंटेस्टेंट रह चुके Simba nagpal भी Khatron Ke Khiladi Season 12 में प्रतिभागियों की लिस्ट में शामिल हैं। सिम्बा फिलहाल नागिन 6 की शूटिंग कर रहे हैं। अब देखना है कि सिम्बा इस शो का हिस्सा कैसे बनते हैं। सबसे अंत में हम बात करते हैं rubina dilaik की। rubina dilaik बिग बॉस 14 की विनर रह चुकी हैं और खबरें हैं कि वो भी खतरों से खेलने के लिए पूरी तरह तैयार है। और अगर ऐसा हुआ तो इस बार फैंस को बिग बॉस की कई नई और पुरानी जोड़ियां साथ में देखने को मिलेंगी। तो दोस्तों, कितने एक्साइटेड हो आप खतरों के खिलाड़ी के सीजन 12 को देखने के लिए? हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इस वीडियो को लाइक शेयर भी ज़रूर करें और vivechana को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें।